हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ravi Aditi classes में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे biology के टॉप 50 जीके एमसीक्यूज़ को। देखिए, ये सेट हम ऑलरेडी कंटिन्यू कर रहे हैं, अभी तक 13 सेट जो है ना ऑलरेडी चैनल में अपलोडेड हैं। अगर आपने अभी तक देखा नहीं है उनको जाके ज़रूर देख लीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चंस हमने इस सीरीज़ में कवर करे हैं biology के। तो आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे set 14 of biology top 50 MCQs। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सारे क्वेश्चंस जो है ना सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। तो पूरे वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। जो भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में देखे गए हैं उनको भी मैंने यहाँ पे ऐड किया है और साथ में अपकमिंग exam के लिए जो मोस्ट क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं वो भी यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपके पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, Daltonism is a name refers to which of the following disorder as the name was kept in honour of John Dalton the father of atomic theory. तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, एक डिसऑर्डर है, उसका नाम जो है ना जॉन, जॉन डाल्टन, जो कि फादर ऑफ एटॉमिक थ्योरी है, इनके नाम पे रखा गया है और इसका नाम रखा गया है डाल्टनिज्म। आपको बताना ये कौन सा डिसऑर्डर है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा कलर ब्लाइंडनेस। ठीक है, जो कलर ब्लाइंडनेस होता है इसको हम डाल्टनिज्म के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, जो कलर ब्लाइंडनेस होता है, रेड ग्रीन टाइप का जो कलर ब्लाइंडनेस है, जिसे हम यहाँ पे ड्यूटेरानोपिया भी कहते हैं, इसे डाल्टनिज्म के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पे आप तीन नाम देख सकते हैं, डाल्टनिज्म, कलर ब्लाइंडनेस और थर्ड नेम है यहाँ पे ड्यूटेरानोपिया, राइट। तो ये तीनों नाम जो है यहाँ पे यहाँ कलर ब्लाइंडनेस के हैं। The term Daltonism is derived from the name of the chemist and physicist John Dalton. तो अभी हम डिस्कस कर रहे थे father of atomic theory John Dalton के नाम पे डाल्टनिज्म का नाम रखा गया है। आप पिक्चर देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये हैं जॉन डाल्टन। आगे बढ़ेंगे, आपका अगला क्वेश्चन रहेगा, maximum number of animal species belong to which of the following groups. तो देखिए, जानवरों की जो अधिकतम संख्या वाली प्रजातियां निम्नलिखित में से किस समूह में संबंधित हैं। तो प्रीवियस सेट अगर आप देख रहे हैं biology के फ्रेंड्स, तो हमने वहाँ पे काफ़ी बार आर एच विटाकर के फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन को डिस्कस किया है। तो वहाँ पे हमने डिस्कस किया है कि पांच किंगडम में डिवाइड किया गया है पूरे स्पीशीज़ को। तो पहला होता है यहाँ पे मोनेरा होता है पहला, जहाँ पे सारे बैक्टीरियाज को क्लासीफाई किया गया है। नेक्स्ट आते हैं फ्रेंड्स प्रोटिस्टा, थर्ड आते हैं यहाँ पे फंगाई, ओके, फोर्थ आते हैं प्लांटे, यानी कि यहाँ पे सारे प्लांट्स आते हैं, और एनिमेलिया जो है ना फिफ्थ क्लासिफिकेशन है इस किंगडम का। तो जो आप एनिमेलिया यहाँ पे देख रहे हैं, इसके अंदर ये सारे ग्रुप्स आते हैं, mammals, Aves, Pisces, Arthropoda, okay. तो मैमेलिया, ह्यूमन बीइंग जो है मैमेलिया के अंदर आते हैं, एव्स के अंदर आते हैं फ्रेंड्स जो बर्ड्स होते हैं वो, और पाइसेस के अंदर आते हैं फिशेस। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जो मैक्सिमम नंबर ऑफ एनिमल है, जो मैक्सिमम यहाँ पे जानवर पाए जाते हैं, वो इनमें से किस कैटेगरी में आते हैं। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है ना ये हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, आर्थ्रोपोडा। तो आर्थ्रोपोडा एक ऐसा ग्रुप है जिसके अंदर मैक्सिमम जो एनिमल्स हैं वो अंदर आ जाते हैं। देखिए Arthropoda is the largest phylum of animal kingdom because around two third of the total animal named species on earth belong to this phylum. तो जितने भी एनिमल्स यहाँ पे देखे जाते हैं उसका जो टू थर्ड हिस्सा है फ्रेंड्स, ये सारे आर्थ्रोपोडा के अंदर आते हैं। इसके कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे देख सकते हैं आप, जैसे कि एंट्स होते हैं, मस्कीटोज होते हैं, flies, cockroaches, shrimps, crab, spider, scorpion, ये सारे एग्जाम्पल होते हैं आर्थ्रोपोडा के। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे देखिए friends, polycythaemia is a disease related to. तो ये डिसीज़ किससे रिलेटेड है? राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स रेड ब्लड सेल्स। तो रेड ब्लड सेल से यहाँ पे ये रिलेटेड है। तो इसमें होता क्या, देखिए it refers to increase in the number of red blood cell in the body which cause the blood to be thicker and this turn in in turn increases the risk of other health issues such as blood clot. तो इसमें क्या होता है, नॉर्मल के कंपैरिजन में जो ब्लड होता है, आरबीसीज होते हैं ना, ये थिक हो जाती है, यानी कि जो ब्लड है वो थिक हो जाती है। इसकी वजह से क्या होता है, डिफरेंट हेल्थ इश्यूज आते हैं, जैसे कि ब्लड क्लॉटिंग होने लगती है। तो ये होता है फ्रेंड्स पॉलीसिथेमिया और ये रेड ब्लड सेल की एक डिसीज़ है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा the elements which are found in haemoglobin, chlorophyll, chalcopyrite and vitamin B twelve are respectively as follows. तो यहाँ पे आपको चार एलिमेंट्स बताने हैं जो इन चारों में पाए जाते हैं, इसके सेंट्रल मेटल एटम आपको बताने हैं। तो फ्रेंड्स देखिए हीमोग्लोबिन जो है ना, हीमोग्लोबिन में आप सबको पता है कि आयरन जो है पाया जाता है, ठीक है। तो आपको पहले तो यहाँ पे क्लासीफाई देख लेना है, ऑप्शन नंबर ए, बी और सी में आयरन है। नेक्स्ट बात करें क्लोरोफिल, तो क्लोरोफिल में यहाँ पे फ्रेंड्स मैग्नीशियम देखा जाता है, ठीक है। इसका जो सेंट्रल मेटल एटम होता है ना, ये क्लोरोफिल का होता है। चाल्कोपायरीट की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसमें होता है जो एलिमेंट, ये कॉपर है और विटामिन बी ट्वेल्व आप सब जानते हैं इसमें कोबाल्ट पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप स्टार मार्क कर लीजिए। एग्जाम में ना आपसे सिर्फ एक भी पूछा जा सकता है और चारों मिलाकर भी पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिएगा यहाँ पे, protein in the pulses is found in which of the following form. तो देखिए जो दाल होते हैं ना, इसमें प्रोटीन पाई जाती है, आप सबको पता है। तो इनमें से किस रूप में प्रोटीन इसमें पाई जाती है? तो प्रोटीन फ्रेंड्स जो पल्सेस होते हैं, दाल होती है ना, इसमें आल्बुमिन के नाम से पाई जाती हैं। देखिए pulses are low fat source of protein and on average pulses contain about twice the amount of protein found in whole grains like wheat, oat, barley, rice. तो दालों में जो प्रोटीन है वो आल्बुमिन के नाम से जानी जाती है और इसमें जो यहाँ पे प्रोटीन की कंटेंट होती है फ्रेंड्स वो दुगनी होती है in comparison to wheat, oat, barley and rice.
अगला question, the cork cells are impervious to water, which among the following is responsible to give the quality of cork. तो पहले तो आपको पता होना चाहिए कॉर्क है क्या, है ना। तो फ्रेंड्स देखिए जो आप ये पिक्चर देख रहे हैं ये वुड है, है ना, यानी कि एक पार्ट है ट्री का, इसका जो आउटर लेयर है ना इसे हम कॉर्क कहते हैं। तो इस कॉर्क की एक खासियत हो-, होती है कि ये वाटर को जो है ना अंदर जाने नहीं देता है, ठीक है, इम्परवियस होता है ये वाटर से। तो आपको बताना है ये जो क्वालिटी है, मतलब ये वाटर को अंदर नहीं अलाउ कर रहा है, ये उसमें क्या पाया जाता है जिसकी वजह से ये क्वालिटी इसमें प्रेजेंट है। तो फ्रेंड्स जो कॉर्क सेल्स होते हैं ना इसमें पाया जाता है सुबेरिन, ठीक है, तो इसकी वजह से जो है ये इम्परवियस होता है वाटर से। तो I hope आपको क्लियर है। ऐसे क्वेश्चंस फ्रेंड्स जब एग्जाम में क्वेश्चन टफ लेवल में देखा जाता है ना तो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में। तो ऐसे हर एक क्वेश्चन को हम यहाँ पे कवर करेंगे, जो भी यानी कि ईजी टू हाई ये हार्ड लेवल के सारे क्वेश्चन हम इस सीरीज़ में कवर करने वाले हैं। तो आपको पूरे जो सीरीज़ है इसको कंटिन्यूसली देखते रहना है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहेगा which among the following is essential for both activation and action of thrombin. तो देखिए निम्नलिखित में से कौन सा थ्रोम्बिन की सक्रियता और क्रिया दोनों को लिए आवश्यक है। राइट आंसर यहाँ पे है option number C, C A two plus. तो देखिए thrombin is a naturally occurring enzyme that convert fibrinogen into fibrin which is integral part of clot formation. तो देखिए थ्रोम्बोसाइट हम ये कहते हैं प्लेटलेट्स को, तो जो थ्रोम्बिन है ना ये एक नेचुरली ऑकिंग ऑकरिंग एंजाइम होता है जो क्या करता है ये फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में कन्वर्ट करता है, जिसकी वजह से क्लॉट बनता है। तो जब भी चोट लगती है तो आप देखते हैं थोड़ी देर के बाद वहाँ पे क्लॉट फॉर्मेशन, पहले ब्लड आता है उसके बाद फिर क्लॉट फॉर्मेशन होता है। तो ये जो होता है ये होता है ड्यू टू प्लेटलेट्स और इसमें पाया जाता है थ्रोम्बिन, इसकी वजह से। तो यहाँ पे सी ए टू प्लस इसमें पाया जाता है। तो C A two plus is essential for both activation and action of thrombin. तो थ्रोम्बिन के एक्शन के एक्शन के लिए जो है ना C A two plus important है। आपका अगला question, which among the following is correct definition of saprophytes. तो सैप्रोफाइट्स क्या होते हैं? तो यहाँ पे देखिए राइट आंसर हो जाएगा option number C, a heterotrophic plant that feeds upon dead organic matter. तो आपने ये एट्थ और नाइन्थ क्लासेस में भी पढ़ा है, सैप्रोफाइट्स, ऑटोट्रोप्स और इसके साथ हेटेरोट्रोप्स, ये सारे होते हैं। तो यहाँ पे जो सैप्रोफाइट्स होते हैं फ्रेंड्स ये फीड करते हैं on dead and decaying animals, ठीक है, मैटर आप कह सकते हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी है। अगला क्वेश्चन देखिए, which among the following is a true attribute of polar bear. तो पोलर बियर किस तरीके का यहाँ पे कैरेक्टर शो करता है, यानी कि ये अगर आपको बताना है हर्बीवोर है, ऑमनीवोर है, कार्निवोर है, किस तरीके का ये एनिमल है। तो फ्रेंड्स ये एक कार्निवोर होता है, ओके। तो कार्निवोर क्या होते हैं, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो, जो मीट को खाते हैं ना, उसे हम कार्निवोरस कहते हैं। तो पोलर बियर कार्निवोरस होता है। देखिए polar bear is the largest land carnivore animal weighing about 350 to 700 KG। तो देखिए ये लार्जेस्ट लैंड कार्निवोर एनिमल है। एग्जाम में आपसे ये डायरेक्टली पूछा जा सकता है which of the following is the largest land carnivore animal. तो राइट आंसर यहाँ पे पोलर बियर हो जाएगा और इसका जो वेट होता है ये होता है अराउंड 350 टू 700 KGs। Kodiak bear which is also of same size is a omnivore. तो देखिए पोलर बियर के तरीके का एक और होता है जिसका नाम है कोडियाक बियर, बट ये कार्निवोर नहीं होता, ये ऑमनीवोर होता है। अगला क्वेश्चन मैच द फॉलोइंग, यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस दिए हैं, आपको बता इसको मैच करना है, राइट। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे कुछ डिसीजेस के नाम दिए हैं और ये किससे कॉज होते हैं ये आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं बेरी बेरी, बेरी बेरी किस वजह से होता है, ये विटामिन बी की कमी से होता है। ओके, तो ये विटामिन रिलेटेड डिसीज़ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो सी का ऑप्शन है ना, ये ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा, लैक ऑफ थायमीन, राइट। इसके साथ बात करें मम्प्स, तो मम्प्स जो है होता है ये होता है ड्यू टू वायरस। ट्यूबरक्लोसिस की बात की जाए फ्रेंड्स तो ये होता है ड्यू टू बैक्टीरिया और डिसेंट्री होती है ड्यू टू प्रोटोजोआ। तो अब इस तरीके से मैच कर लीजिए, ए का 3 हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं ऑप्शन ए में सिर्फ ए का 3 है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, नीम ट्री, जिसका यहाँ पे साइंटिफिक नेम क्या है, देखिए Azadirachta indica, has acquired industrial importance as a source of. तो यहाँ पे नीम के पेड़ ने किसके स्रोत के रूप में औद्योगिक महत्व प्राप्त कर लिया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी। ये एक बायो फर्टिलाइज़र का काम करता है, बायोपेस्टिसाइड है, एंटी फर्टिलिटी कंपाउंड भी है। तो option number C right answer हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, who proposed the model of protein synthesis. तो हमने काफ़ी बार डिस्कस किया इसके बारे में, जो प्रोटीन सिंथेसिस का प्रोसेस है इसको किसने यहाँ पे बताया है, आपको बताना है। राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ऑस्टवाल्ड एवरी, मैकलिन मैकार्थी और कॉलिन मैक्लियोड, इन तीनों ने जो है डिस्कवर किया है प्रोटीन सिंथेसिस को। Right answer option number D है। और इसके साथ एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट देखिए, तो यहाँ पे डीएनए से जब आरएनए का फॉर्मेशन होता है तो फ्रेंड्स हम इस प्रोसेस को कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन। ओके, और वहीं बात करें आरएनए से जब प्रोटीन फॉर्मेशन होती है तो इसे हम कहते हैं ट्रांसलेशन, यानी इस प्रोसेस को हम ट्रांसलेशन कहते हैं। तो आप इस पॉइंट को यहाँ पे याद रखें, मैंने आपको दो तीन बार प्रीवियस वाले सीरीज़ में बताया हुआ है, बट स्टिल आप इन्हें यहाँ पे एक बार जस्ट रिवाइज कर लें। तो cell growth, synthesis of DNA, synapses and synthesis of proteins, तो इन्होंने जो है इन सभी चीज़ों को डिस्कवर किया है। आगे बढ़ेंगे, next question, the study of bryophytes and pteridophytes is known by which terms. तो यहाँ पे देखिए ब्रायोफाइट्स एंड टेरिडोफाइट्स, इनके स्टडी को क्या कहते हैं, इनके स्टडी को यहाँ पे कहा जाता है friends bryology. Option number B right answer हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे साइटोलॉजी स्टडी ऑफ सेल होता है। माइकोलॉजी क्या होता है, ये स्टडी ऑफ फंगस होता है। और पोमोलॉजी की बात की जाए फ्रेंड्स तो ये एक ब्रांच होता है बॉटनी का, जहाँ पे हम फ्रूट्स और उसके कल्टीवेशन के बारे में पढ़ते हैं।
Next, who is known as the father of the word ecosystem? तो इकोसिस्टम यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र, इस शब्द का जनक किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है आर्थर टांसले को। तो देखिए इन्होंने इसे, इस वर्ड को कॉइन किया था 1935 में। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आपसे फादर ऑफ मॉडर्न इकोलॉजी पूछा जाए तो ये है यूजिन ओडम, राइट। तो फादर ऑफ इकोसिस्टम अगर आपसे पूछा जाए वर्ड इकोसिस्टम तो ये आर्थर टांसले हैं और फादर ऑफ मॉडर्न इकोलॉजी यहाँ पे यूजिन ओडम हैं। Next, which of the following cell organelle contain RNA? तो इनमें से कौन सा ऐसा कोशिकांग है जिसमें आरएनए होता है? Right answer option number C हो जाएगा फ्रेंड्स, राइबोसोम्स। तो देख सकते हैं ये एक सेल है, सेल ऑर्गेनेल, यहाँ पे आप पिक्चर देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो इनमें से आप देख सकते हैं ये छोटे स्ट्रक्चर जिसको हम राइबोसोम कहते हैं, ये कंटेन करते हैं यहाँ पे आरएनए। तो ribosomes are small organelles that contain RNA and specific protein with the cytoplasm. Next question, which of the following is a group of plant that has the largest ovule, the largest gamete and largest tree? तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है। इनमें से कौन सा ऐसा पौधा है या फिर पौधे का एक समूह है जिसका सबसे बड़ा बीजांड, सबसे बड़ा युग्मक और सबसे बड़ा पेड़ होता है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number B, gymnosperm. Next question, venation is a term use to describe the pattern of arrangement. तो यहाँ पे फ्रेंड्स जो लीफ होता है, लीफ में या फिर आप कह सकते हैं स्टेम में लीव्स कैसे अरेंज्ड हैं, इस प्रोसेस को हम कहते हैं या फिर इस पैटर्न को हम वेनेशन कहते हैं। आप देख सकते हैं ये स्टेम है जहाँ पे इसमें लीव्स जो है ना ऑल्टरनेट तरीके से अरेंज हुई हुई हैं, तो इसे हम ऑल्टरनेट फिलोटैक्सी कहते हैं। नेक्स्ट बात करें, यहाँ पे आप देखिए ऑपोजिट तरीके से हैं, तो ये ऑपोजिट वेनेशन हो जाएगा। और यहाँ पे आप देखिए ये कुछ गोल तरीके से लीव्स अरेंज्ड है, तो ये होल्ड फिलोटैक्सी होती है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा ना, ये है option number B, veins and veinlets in a lamina. अगला question, an aerobic process in which energy can be released from glucose even when oxygen is not available is called. तो इस प्रोसेस को कहते हैं friends fermentation. Next question, which plant material is called an embryo? तो इनमें से पादप पदार्थ को भ्रूण कहा जाता है, तो एम्ब्रियो कहा जाता है फ्रेंड्स इनमें से सीड को, ठीक है। The seed contain plant material, it can develop into another plant, this plant material is called as embryo. तो आप देख सकते हैं ये सीड है, तो सीड के इस पार्ट को हम एम्ब्रियो कहते हैं। Next question, cucumber is an example of which type of crop? तो खीरा ये किस प्रकार का फसल का उदाहरण है? तो फ्रेंड्स ये एक जैद क्रॉप है, समर क्रॉप है। Option number B right answer हो जाएगा। तो डिस्कस करते हैं कुछ क्रॉप्स के बारे में। थ्री टाइप्स ऑफ क्रॉप होते हैं, खरीफ, रबी एंड जैद।
खरीफ रेनी क्रॉप्स होते हैं, रबी विंटर क्रॉप्स और जैद जो है ये समर क्रॉप्स होते हैं। इसके अलावा एग्जाम्पल यहाँ पे डिस्कस करें तो खरीफ के एग्जाम्पल में आते हैं राइस, ज्वार, बाजरा, cotton, jute, maize, sugar cane. Rabi crops की बात की जाए, wheat, gram, pea, potato, barley, oil seed, onion, oats, ये सारे एग्जाम्पल हैं रबी क्रॉप्स के। और जैद क्रॉप्स के यहाँ पे एग्जाम्पल देख लीजिए, कुकुम्बर जैसे अभी हमने क्वेश्चन में डिस्कस किया, मैंगो, वाटरमेलन, मूंग दाल एंड पम्पकिन। तो आई होप आपको ये क्लियर है फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये पिक्चर है, इसको आप अच्छे से याद रखें, एग्जाम्पल्स आपको अच्छे से याद रख लेने हैं। तो फ्रेंड्स आगे जाने से पहले आपको मैं बताना चाहूँगी हमारे पेड पीडीएफ के वेबसाइट के बारे में। ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. Friends यहाँ पे आपको Ravi Sir की जीके एंड Current Affairs की जो पीडीएफ्स है ना, हिंदी एंड इंग्लिश मीडियम दोनों में मिल जाएंगी। तो आप इस वेबसाइट से जाके उनको बाय कर सकते हैं। और फ्रेंड्स हाल ही में आपके लिए जो लास्ट फोर मंथ्स का Current Affairs का पीडीएफ है ये यहाँ पे लॉन्च किया गया है, जहाँ पे आपको जनवरी टू अप्रैल, ठीक है, जनवरी से लेके अप्रैल तक के सारे Current Affairs एक ही पीडीएफ में मिल जाएंगे। तो ये पीडीएफ भी आपको यहाँ पे अवेलेबल किया गया है, अगर आप उसको बाय करना चाहते हैं इस वेबसाइट से जाके बाय करें। और साथ में friends April monthly Current Affairs जहाँ पे 550 plus one liner and MCQ question आपको मिलेंगे, वो भी टॉपिक वाइज, ये भी यहाँ पे अवेलेबल है। तो आप इनमें से कोई भी पीडीएफ अगर बाय करना चाहते हैं इस वेबसाइट से जाके बाय करें। चलिए अगला question, earthworm and leeches belong to which phylum. तो अर्थवॉर्म और जो लीच होते हैं वो इनमें से किस फाइलम में आते हैं? ये आते हैं फ्रेंड्स एनेलिडा में। थोड़ी देर पहले हमने आर्थ्रोपोडा की बात की थी, जिसमें जो जितने भी एनिमल्स हैं उसमें से जो टू थर्ड एनिमल्स होते हैं वो आर्थ्रोपोडा में आते हैं। ओके, बट बात करें अर्थवॉर्म और लीचेस की तो ये एनेलिडा में आते हैं। देखिए earthworm and leeches belong to the phylum Annelida. तो ये कैसे होते हैं? एक्वेटिक या टेरेस्ट्रियल दोनों होते हैं, फ्री लिविंग और पैरासिटिक भी होते हैं। ठीक है, they have organs called nephridia for excretion. तो एक्सक्रीशन के लिए इनके पास एक स्पेशल यहाँ पे ऑर्गन होता है जिसके हम नेफ्रीडिया कहते हैं। अगला question, which of the following organism can reproduce through regeneration. तो फ्रेंड्स एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में डिफरेंट टाइप ऑफ यहाँ पे प्रोसेस देखे जाते हैं, उनमें से वन ऑफ द प्रोसेस है रीजनरेशन। रीजनरेशन देखा जाता है इनमें से हाइड्रा में। तो यहाँ पे रीजनरेशन और बडिंग दोनों ही हाइड्रा में देखे जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन रहेगा आपका यहाँ पे, cuttle fish is member of which of the following. तो कटल फिश इनमें से किसका एग्जाम्पल है? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए मोलस्क। तो इसके अंदर कुछ और एग्जाम्पल है जैसे कि स्क्विड हो गया, ऑक्टोपस हो गया और नॉटिलस हो गया। तो ये जो कटल फिश है कुछ इस तरीके का दिखता है और ये मोलस्का का एग्जाम्पल है। Next question, Cephalopoda is a class of animal in which. तो सेफेलोपोडा क्या होते हैं आपको बताना है। तो इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, जो फूट होता है ना ये हेड के पास लोकेटेड होता है, राइट। तो option number B right answer हो जाएगा, सेफेलोपोडा यानी ऐसे ऑर्गेनिज्म या ऐसे एनिमल्स जिनका जो फूट है वो हेड के पास होता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, sucking mouth and rasping tongue is present in. तो ये प्रेजेंट होता है इनमें से लैम्प्रेज में।
आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन देख लीजिए, where do reptiles lay egg. तो यहाँ पे जो रेप्टाइल्स होते हैं वो एग्स को कहाँ पे ले करते हैं फ्रेंड्स, ये करते हैं एग्स को lay in the land. The scientific name of peacock आपको बताना है। तो पिकॉक का जो साइंटिफिक नेम होता है ये होता है पावो क्रिस्टेटस। इसके साथ फ्रेंड्स देखिए कोलंबिया लीविया जो है ये साइंटिफिक नेम होता है डव का। ओके, तो लीविया जो है ना ये साइंटिफिक नेम होता है रॉक डव, रॉक पिजन और कॉमन पिजन का। Next, why is excretion a vital process in human body. तो यहाँ पे एक्सक्रीशन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है ह्यूमन बॉडी में, क्योंकि ये क्या करता है यहाँ पे, because it helps to remove the waste product from the body. तो जो भी वेस्ट प्रोडक्ट होता है बॉडी से एक्सक्रीट आउट होता है, इसीलिए एक्सक्रीशन एक वाइटल प्रोसेस है। अगला क्वेश्चन रहेगा, dash is a decrease in glomerular filtration in human. तो जब ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन कम होता है ह्यूमन बीइंग में, ये कॉज करता है रीनल फेलियर या फिर किडनी फेलियर आप कह सकते हैं। अगला रहेगा, which of the following is not a symptom of rinderpest. तो इनमें से कौन सा ऐसा है लक्षण जो कि रिंडर पेस्ट का यानी कि लक्षण नहीं है, आपको बताना है। राइट आंसर देखिए फ्रेंड्स हो जाएगा ब्लू यूरिन। यहाँ पे डिसेंट्री, फीवर और ओवर क्राउडिंग जो है ना ये रिंडर पेस्ट में होती है। तो देखिए symptom of rinderpest includes constipation with hard stools containing fever, dysentery, blood discharge from eyes and nose, anorexia, leukopenia and diarrhoea. तो यहाँ पे सारे ऑप्शंस आप ये देख सकते हैं। ब्लू यूरिन ये इसका कोई सिम्टम नहीं होता। Next, which of the following are thrombocyte. काफ़ी बार हमने डिस्कस कर लिया है, थ्रोम्बोसाइट कहते हैं हम प्लेटलेट्स को, अभी थोड़ी देर पहले बताया था आपको मैंने। ल्यूकोसाइट हम कहते हैं इनमें से वाइट ब्लड सेल को, आप देख सकते हैं इमेज, और रेड ब्लड सेल को हम कहते हैं एर्थ्रोसाइट्स। अगला, which of the following are bacterial disease in human. तो इनमें से कौन सा एक बैक्टीरिया कॉजिंग डिसीज़ है? तो बैक्टीरिया से इनमें से होता है फ्रेंड्स ट्यूबरक्लोसिस, कोलेरा और leprosy. All of the above right answer है। तो एग्जाम में कुछ ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जहाँ पे आपको डायरेक्टली पूछेगा इनमें से कौन सा ऐसा डिसीज़ है जो वायरस की वजह से होता है या फिर बैक्टीरिया की वजह से होता है या फंगाई की वजह से होता है। तो यहाँ पे हम डिस्कस कर लेते हैं सारे बैक्टीरियल डिसीजेस को। तो देखिए पहला है कोलेरा, नेक्स्ट है डायरिया, थर्ड है pneumonia, diphtheria, whooping cough, tuberculosis, anthrax, tetanus, plague, leprosy and typhoid. तो ये सारे जो हैं ये सारे बैक्टीरियल डिसीजेस हैं। नेक्स्ट रहेगा what disease are caused by Staphylococcus aureus. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये बैक्टीरिया का नाम है स्टेफाइलोकॉकस ऑरियस। आपको बताना है इसकी वजह से कौन सा डिसीज़ होता है। तो इसकी वजह से इनमें से स्किन इन्फेक्शन होता है, एंडोकार्डिटिस होता है और ऑस्टियोमाइलाइटिस भी होता है। तो all of the above right answer है। तो जो स्टेफाइलोकॉकस ऑरियस होता है फ्रेंड्स ये gram positive round shaped bacteria होता है। Next, which of the following ringworm is also known as tinea barbae. तो इनमें से किसे टीनिया बार्बे कहा जाता है? तो रिंग वॉर्म जो कि होता है इनमें से बियर्ड में, इसे हम टीनिया बार्बे कहते हैं। अगला रहेगा which is universally accepted law of inheritance. Right answer law of segregation.
आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन रहेगा which of the following are the main sources of bio fertiliser. तो इनमें से कौन सा जैव उर्वरकों का मुख्य स्रोत होता है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स, देखिए बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, फंगई, ये तीनों ही बायो फर्टिलाइज़र के मेन सोर्सेज हैं। All of the above right answer है। देखिए बायो फर्टिलाइज़र क्या करते हैं, ये क्या करते हैं, इनका काम क्या है? These trap atmospheric nitrogen and reduce it to ammonia and make it available to the plants. तो ये क्या करते हैं, नाइट्रोजन को रिड्यूस कर देते हैं अमोनिया में और फिर अवेलेबल करते हैं इसको किसको, प्लांट्स को। तो ये प्रोसेस होता है बायो फर्टिलाइज़र का। They also convert insoluble phosphates in into forms required by plants, right. Next, which of the following is not used as biomass. तो देखिए पहले हम डिस्कस करेंगे बायोमास क्या होता है, फिर हम डिस्कस करते हैं ये क्या है। तो देखिए biomass is a renewable organic material that comes from plant and animal. तो ये एक रीन्यूएबल ऑर्गेनिक मटेरियल होता है जो प्लांट और एनिमल से पाया जाता है। तो हाइब्रिड पॉपुलर और विलो एल्गी ये एनर्जी क्रॉप्स होते हैं और इसको बायोमास की तरह यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट देखिए ट्रैप ग्रीस जो है ये भी अर्बन वेस्ट होता है जिसको बायोमास की तरह यूज़ किया जाता है, यानी कि हाइब्रिड पॉपुलर, विलो एल्गे और ट्रैप ग्रीस है ना, ये तीनों जो हैं बायोमास के एग्जाम्पल है। बट आयरन नेल्स ये कोई बायोमास नहीं होता, तो option number C right answer हो जाएगा। Next question, who among the following did the mapping of human genome. तो ह्यूमन जीनोम का जो मैपिंग है किसने किया है, ये किया है फ्रेंड्स जेम्स वाटसन ने। अगला question, a man suffering from diabetes mellitus drinks water more frequently as he has to eliminate from the blood extra. तो मधुमेह से पीड़ित एक व्यक्ति अधिक बार पानी पीता है क्योंकि उसे रक्त से अतिरिक्त डैश को निकालना होता है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ग्लूकोज। ठीक है, जब कोई व्यक्ति यहाँ पे डायबिटीज़ मेलिटस से सफ़र कर रहा है और वो पानी ज़्यादा पी रहा है तो उसके जो बॉडी में ग्लूकोज है उसकी मात्रा अधिक है और उसको बाहर करने के लिए उसको ज़्यादा पानी पीना होता है। अगला, people with Down syndrome invariably affected by. तो यहाँ पे डाउन सिंड्रोम वाले लोग हमेशा डैश से प्रभावित होते हैं। राइट आंसर अल्जाइमर्स डिसीज। अगला, the average life span of red blood cells is about. तो जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं जिसे हम एर्थ्रोसाइट भी कहते हैं, उसका एवरेज लाइफ स्पैन आपको बताना है। ये होता है friends about hundred to one twenty days. देखिए red blood cell develop in the bone marrow, जैसे हमने डिस्कस किया है काफ़ी बार। अगर आपसे पूछा जाए कि आरबीसीज बनते कहाँ हैं हमारे पूरे बॉडी में, तो देखिए फ्रेंड्स आरबीसीज का जो फॉर्मेशन है ना ये होता है बोन मैरो में, राइट। इसके बाद ये हंड्रेड से वन ट्वेंटी डेज़ तक हमारे बॉडी में घूमते हैं और उसके बाद इसको रिसाइकिल भी किया जाता है लिवर में, और इसके बाद इसका जो ग्रेवयार्ड है यानी कि ये डेड हो जाते हैं कहाँ पे जाके, स्प्लीन में जाके। तो आपको ये तीनों पॉइंट याद रखना है, बोन मैरो जहाँ पे ये डेवलप होते हैं, रिसाइकिल होते हैं बाय लिवर, एंड ये स्टोर यानी कि डेड हो जाते हैं कहाँ जाके, स्प्लीन में जाके। The old worn out and dead RBCs are destroyed mainly in an organ called spleen. तो मैंने आपको बता दिया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, animal protein is called first class protein because it is. तो जो एनिमल प्रोटीन, पशु प्रोटीन होता है, इसको प्रथम श्रेणी प्रोटीन कहा जाता है क्योंकि ये रिच होता है अमाइनो एसिड्स में। और जो प्लांट के प्रोटीन होता है उसे हम सेकेंड क्लास प्रोटीन कहते हैं। अगला रहेगा blood groups were discovered by, तो रक्त समूह यानी जो ब्लड ग्रुप है आप देखते हैं A positive, A B positive, B positive, O positive, तो ये जो है ये किसके द्वारा डिस्कवर किया गया है? इसको डिस्कवर किया गया है फ्रेंड्स लैंडस्टीनर के द्वारा। ठीक है, देखिए कार्ल लैंडस्टीनर जिन्होंने डिस्कवर किया है यहाँ पे ब्लड ग्रुप्स को, ये एक ऑस्ट्रियन बायोलॉजिस्ट हैं। और देखिए आर एच फैक्टर यानी कि जो आप देखते हैं पॉजिटिव या नेगेटिव, ओ पॉजिटिव है या ओ नेगेटिव जो है, ये प्लस माइनस का जो थिंग है आर एच फैक्टर, इसको डिस्कवर किया गया है अलेक्जेंडर एस वीनर के द्वारा। अगला, which is effect of antigen in an ill person, तो बीमार व्यक्ति में एंटीजन का प्रभाव क्या होता है? करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा option number A, it increases the production of antibody. तो जब कोई व्यक्ति बीमार होता है तो उसके बॉडी में ज़्यादा से ज़्यादा एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस होते हैं। Option number A right answer है। अगला, in how many parts is human brain divided, तो जो ह्यूमन ब्रेन है वो कितने भागों में विभाजित किया गया है? ब्रेन जो है फ्रेंड्स ये थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है, देख सकते हैं आप, fore brain, mid brain and hind brain. तो ये तीनों जो हैं पार्ट होते हैं हमारे ब्रेन के। अगला, seeds can be best preserved in which condition, तो जो सीड्स होते हैं उनको अच्छे यानी कि बेस्ट कंडीशन क्या होता है उसको प्रिजर्व करने का या फिर स्टोर करके रखने का, तो यहाँ पे होता है friends cool and dry condition. ठीक है, कूल एंड ड्राई कंडीशन में इसको स्टोर किया जाना चाहिए। आपका अगला question, which of the following vitamin is stored in liver, तो इनमें से कौन सा विटामिन है जो लिवर में स्टोर होता है? राइट आंसर विटामिन ई। तो यहाँ पे जो भी फैट सॉल्युबल विटामिन है लाइक ए, डी, ई, के, ये सारे ही यहाँ पे होते हैं स्टोर कहाँ पे? लिवर में। तो यहाँ पे क्योंकि ए और ई भी है, ए भी है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव इसका आंसर आप राइट कर लीजिए। ओके, अगर यहाँ पे कुछ और हो तो आप फिर इनमें से जो भी दिया हो वो आप चूज़ करें। अगला, chlorophyll was first isolated and named by, तो क्लोरोफिल जो कि प्लांट्स में पाया जाता है लीव्स में, जिसकी वजह से इसका कलर जो है ग्रीन होता है लीफ का, ये सबसे पहले किसके द्वारा आइसोलेट किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा देखिए केवेंटो एंड पेलेटियर। तो 1817 में केवेंटियो एंड पेलेटियर ने इसे डिस्कवर किया था। अगला, a specific function of light energy in the process of photosynthesis is to, तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में प्रकाश ऊर्जा का एक विशिष्ट कार्य क्या होता है? राइट आंसर हो जाएगा absorb water, option number B right answer है। तो एक बार फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। The process of photosynthesis occur when green plants use the energy of light to convert carbon dioxide and water into carbohydrate. तो यहाँ पे फ्रेंड्स क्या होता है, सनलाइट के प्रेजेंस में जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है और वाटर होता है ये किस में कन्वर्ट हो जाता है? ये कन्वर्ट हो जाता है ग्लूकोज जिसे हम कहते हैं C six H twelve O six plus oxygen में। तो ये प्रोड्यूस होता है in the process of photosynthesis. Light energy is absorbed by chlorophyll, a photosynthetic pigment of plant. तो ये जो सनलाइट है, ये लीव्स जो है ना, जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे क्लोरोफिल, तो इस क्लोरोफिल में ये ट्रैप होते हैं और ये प्रोसेस कंडक्ट होता है। While air containing carbon dioxide and oxygen enter plant through the leaf stomata. और जो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे आप देख रहे हैं और ऑक्सीजन देख रहे हैं, ये लीफ के स्टोमेटा से एंटर करते हैं। फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन रहेगा ये, what is the largest internal organ in human body. तो मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन सा होता है? ये होता है फ्रेंड्स लिवर। और इसके अलावा आपसे लार्जेस्ट ऑर्गन पूछा जाए, यहाँ पे लार्जेस्ट इंटरनल ऑर्गन पूछा जा रहा है, ये क्या है? ये है लिवर। और वहीं अगर आपसे लार्जेस्ट ऑर्गन पूछा जाए फ्रेंड्स तो ये स्किन है। इसके साथ स्मॉलेस्ट ऑर्गन जो होता है ये पीनियल ग्लैंड होता है, राइट। पीनियल ग्लैंड कहाँ पे लोकेटेड है? ये सेंटर ऑफ द ब्रेन के पास लोकेटेड है। पिक्चर में आप देखिए, ये आप देख रहे हैं ब्रेन का सेंटर, यहाँ पे पीनियल ग्लैंड लोकेटेड है, राइट। तो फ्रेंड्स ये हो गया आपके top 50 most important question of biology. तो मैंने यहाँ पे जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आ चुके हैं और जो आ सकते हैं एग्जाम्स में, उन सबको यहाँ पे इंक्लूड किया था। तो प्रीवियस सेट को भी आप ज़रूर देख लीजिएगा, हम वहाँ पर भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। तो अब आता है आपका टेस्ट क्वेश्चन, जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है। देखिए आपका पहला क्वेश्चन है polycythaemia is disease related to. तो पॉलीसाइथेमिया जो है ये किससे संबंधित एक बीमारी है, आपको बताना है। वेरी इजी क्वेश्चन, तो आप ये हमें कमेंट करके बताएं। अगला क्वेश्चन रहेगा आपका blood group were discovered by. तो ब्लड ग्रुप यानी कि रक्त समूह की खोज किसके द्वारा की गई थी, ये आप हमें बताएं। इसके अलावा मैंने आपको आर एच फैक्टर के बारे में बताया था, जहाँ पे क्या होता है जैसे ओ पॉजिटिव और ओ नेगेटिव है, तो ये जो प्लस माइनस है ये किसने डिस्कवर किया था, ये भी आप हमें बताएं, ठीक है। ये दोनों आप कमेंट करके आंसर दें। आगे बढ़ते हैं और इसके साथ मैंने आपको ऑलरेडी बताया फ्रेंड्स हमारे पेड पीडीएफ के वेबसाइट के बारे में। ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पर आपको Ravi Sir की जी के एंड Current Affairs की जो पी डी एफ्स होती हैं हिंदी एंड इंग्लिश मीडियम दोनों में मिल जाएंगी, तो आप इस वेबसाइट से जाके उनको बाय कर सकते हैं। यहाँ पे आपको फ्रेंड्स अप्रैल का जो मंथली Current Affairs का पीडीएफ है, जहाँ पे आपको टॉपिक वाइज 550 plus one liner and MCQs मिल जाएंगे, ये भी मिल जाएगा। जनवरी टू अप्रैल का जो लास्ट 4 मंथ का Current Affairs का पीडीएफ है, ये भी आपके लिए अवेलेबल किया गया है। और साथ में फ्रेंड्स 2023 का जो Current Affairs है, यानी कि Yearly Current Affairs जो अपकमिंग एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो इनमें से कोई भी पी डी एफ्स अगर आप बाय करना चाहते हैं, ई बुक बाय करना चाहते हैं, इस वेबसाइट से जाके बाय कर सकते हैं। ओके ऑल राइट फ्रेंड्स, तो ये था हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। और ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you and have a nice day.